नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल moneymatters में। और आज की वीडियो है union bank csp को लेकर। बहुत सारे कमेंट्स आए मेरे पास और आप में से कई सारे दोस्तों ने instagram पर बात की और कहा कि csp लेने जा रहे हैं, लेकिन समझ में नहीं आ रहा कि मैनेजर से क्या बात करें, समझ में नहीं आ रहा कि प्राइवेट कंपनी से ले लें तो क्या दिक्कतें हो सकती हैं। अच्छा, हम आधार सेवा केंद्र चलाते हैं तो कौन सा बैंक बीसी ले लें, यूनियन बैंक का ले लें तो अच्छा रहेगा या बुरा रहेगा। आइए जानते हैं छोटी सी वीडियो में, जिसमें मैं आपको सारी चीज़ें समझाऊंगा कि क्या यूनियन बैंक की csp लेना आपके लिए अच्छा है और अगर लेना अच्छा है तो वो किस तरह से आपको प्राप्त होने वाली है। तो वीडियो में मेरे साथ बने रहिए, देखते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर करिएगा, साथ साथ आप और क्या-क्या देखना चाहते हैं ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। देखिए, सीधी सी बात है, अगर आप आधार सेवा केंद्र चलाते हैं या लेना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले दो एग्ज़ाम तो क्लियर करने ही पड़ेंगे। पहला होता है आपका जो सुपरवाइज़र का एग्ज़ाम होता है, आधार सुपरवाइज़र का एग्ज़ाम होता है और कंप्यूटर ऑपरेटर का एग्ज़ाम होता है, वो आप वहाँ पर क्लियर कर सकते हैं। इसके बाद आपका दूसरा जो ऑप्शन आता है वो आता है आई आई बी एफ का जो बैंकिंग पेपर होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पेपर होता है। इसमें आपकी जो csp मिलने वाली होती है, आधार सेवा केंद्र मिलने वाला होता है, ये डिसीजन हो जाता है कि आप बैंक के काम को अच्छी तरह से समझते हैं या नहीं समझते हैं, आप डेबिट समझते हैं, क्रेडिट समझते हैं, आप चेक समझते हैं, आप डीडी बनाना समझते हैं। ये सारी चीज़ें इस बैंक के इस एग्ज़ाम में जो है वो पूछी जाती हैं। अगर आपको इसकी नॉलेज नहीं होती है तो मेरी मानिए आपको बीसी ब्रांच अगर मिल भी गई तो भी आप काम नहीं कर पाएंगे और कहीं ना कहीं आप फंस के रह जाएंगे। तो सबसे पहले ये दो एग्ज़ाम्स की तैयारी कर लीजिए अगर आप आधार सेवा केंद्र खेल-, खोलना चाहते हैं तो, C S C B L E अगर आप बनना चाहते हैं तो। तीसरी चीज़ आती है कि आपका पुलिस वेरिफिकेशन यहाँ पर होना ज़रूरी है। जब आपके पास ये सारी चीज़ें होती हैं तब आप बैंक मित्र की वेबसाइट पर जाकर करंट सिचुएशन में जो भी, अ, CSC या बैंक बीसी आपको मिल रहा होता है, जैसे इस वीडियो को रिकॉर्ड करते समय तक एक्सिस बैंक का जो है बीसी ब्रांच जो है C S C B L E को मिल रहा है तो आप ले सकते हैं। इसके अलावा अगर आपके पास पहले से आधार सेवा केंद्र है तब आप यूनियन बैंक या किसी और बैंक के लिए भी अप्लाई यहाँ पर कर सकते हैं। ऐसे केसेस में अगर आपका वेल इस्टेब्लिश आधार सेवा केंद्र होता है तो बैंक ईजीली आपको अपनी csp यहाँ पर प्रोवाइड करा देता है, क्योंकि उसको लगता है कि आपका बिजनेस पहले से सेटल है। तो आधार सेवा केंद्र अगर खोल रखा है तो वहाँ पर बैंक के साथ वर्क करने में ज़्यादा कोई किचकिच नहीं होती, क्योंकि आपका जो स्टैब्लिशमेंट होता है वही बैंक के लिए बहुत बड़ा प्रूफ होता है कि हाँ साहब, ये व्यक्ति बहुत अच्छे से वर्क कर रहा है और इसको अगर हम अपना बैंक की सर्विसेज प्रोवाइड करा देते हैं, जैसे अकाउंट खोलना और ये सारी चीज़ें करा देते हैं, तो वहाँ पर कोई प्रॉब्लम हमें नहीं होगी, हमारा जो बिज़नेस है वो यहाँ पर ग्रो करेगा। देखिए, सीधी सी बात है, अगर आप इस्टेब्लिश हैं और मैं आपसे आपके काम से प्रभावित हूँ या मैंने आपकी इंक्वायरी करा ली है तो मुझे कोई दिक्कत नहीं होगी, आपको कोई भी अपनी सर्विसेज चलाने के लिए मैं आपको दे सकता हूँ, आप उससे कमीशन कमाएंगे और मेरा बिजनेस यहाँ पर बढ़ेगा। तो पहला केस आता है कि आप आधार सेवा केंद्र के साथ अगर यूनियन बैंक को लेना चाहते हैं तो वो एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है, क्योंकि नेशनलाइज बैंक है, सर्विसेज अच्छी प्रोवाइड कराता है। दूसरा ऑप्शन आता है कि आप आधार सेवा केंद्र आपके पास नहीं है और सिंपल आप एक csp लेना चाह रहे हैं, वो भी बैंक से बात करके। देखिए, नेशनलाइज बैंक होते हैं, बड़े बैंक होते हैं, बहुत ज़्यादा इंक्वायरी करते हैं, ये एक फैक्ट है। और कागज़ का पेट यहाँ पर भरना पड़ता है आपको। कागज़ का पेट यहाँ पर भरने से मतलब ये है कि छोटी से छोटी, माइन्यूट से माइन्यूट चीज़ें आपको यहाँ पर पूरी करनी पड़ती हैं। बेसिक रिक्वायरमेंट तो सभी csp की एक सी होती हैं। 18 साल से ऊपर आपकी एज होनी चाहिए, आपके पास लैपटॉप कंप्यूटर होने चाहिए, इंटरनेट की व्यवस्था होनी चाहिए, आपके पास अपना पा-, पैन कार्ड होना चाहिए, साथ साथ आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए जो आपका आ, आपके मोबाइल से लिंक होना चाहिए, आपका एक अकाउंट होना चाहिए, क्योंकि कमीशन जो भी होगा वो आपके अकाउंट में ही जाएगा। आप जिस बैंक की csp ले रहे हैं उसमें अगर अकाउंट होता है तो वो ज़्यादा बेटर रहता है, प्रेफरेंस अच्छा मिलता है, कमीशन जो होते हैं वो जल्दी क्रेडिट हो जाते हैं। नहीं तो अलग बैंक में होते हैं तो कई बार एक दो दिन या चार दिन की समस्याएं आपको देखने को मिल जाती हैं। अब सवाल उठता है यहाँ पर लोकेशन का। जब बैंक आपको इंडिविजुअल csp प्रोवाइड कराता है, आपको IIBF का एग्ज़ाम तो फिर भी क्लियर करना पड़ेगा, ये बात ध्यान रखिएगा। अगर आप अपनी एप्लीकेशन को बहुत पुख्ता रूप से रखना चाहते हैं तो आप IIBF का पेपर क्लियर कर लें, और अगर आपके पास सुपरवाइज़र का है तो वो सोने पे सुहागा हो जाता है। साथ साथ आपका चरित्र यानी कि आपका जो, अ, पिछला रिकॉर्ड है वो बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। आपके पास एक नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट होना चाहिए जो आपको आपका थाना प्रोवाइड कराता है, यानी कि आपको पुलिस वेरिफिकेशन की ज़रूरत भी वहाँ पर पड़ती है। ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपके पास क्लियर होने चाहिए जब आप अप्लाई कर रहे हैं। और ध्यान रखिएगा, ऐसा नहीं करिएगा कि आपने IIBF का पेपर बहुत समय पहले क्लियर किया था या सुपरवाइज़र का पेपर बहुत समय पहले क्लियर किया था। अगर लेटेस्ट में वो आपसे लेटेस्ट एग्ज़ाम मांगते हैं, क्योंकि देखिए एग्ज़ाम्स में थोड़ा-थोड़ा चेंज इधर-उधर होता रहता है। कुछ बैंक्स पुराने एग्ज़ाम क्वालिफाइड को ले लेते हैं, लेकिन कुछ बैंक बिल्कुल लेटेस्ट मांगते हैं कि हाँ अभी एक साल के अंदर आपने किया हो तब हम आपको देंगे। ठीक है, ये सारी चीज़ें चलती हैं। ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि मैं जब लोगों से बात करता हूँ और आप लोगों से instagram पे बात करता हूँ तो ये बातें मेरे सामने निकल के आती हैं और वही मैं आपको बता रहा हूँ कि कई लोग ऐसे थे कि जिनका एक साल, दो साल, तीन साल पुराना पेपर क्लियर हुआ हुआ था, उन्होंने जब दोबारा अप्लाई किया तो उन्होंने मना कर दिया, उन्होंने बोला लेटेस्ट लेकर आओ, तुम्हारा ये जो सर्टिफिकेट है ये पुराना हो चुका है, हम नहीं मानते इसको। तो ये ध्यान रखिएगा कि आप जब नया नया क्लियर कर रहे हैं तो आप तभी उसको अप्लाई करें, उसको वेट ना करें कि कभी भी कर लेंगे। पुलिस वेरिफिकेशन आपका लेटेस्ट होना चाहिए, ये बात बिल्कुल पुख्ता है।
सर्टिफिकेट एक बार को आपके पुराने चल जाएंगे, लेकिन पुलिस वेरिफिकेशन जिस तक पॉइंट ऑफ जब आप एप्लीकेशन को दे रहे हैं तब आपका पुलिस वेरिफिकेशन उस डेट का होना चाहिए, ये बात आप ध्यान रखिएगा। साथ साथ आपका आधार कार्ड आपके मोबाइल के साथ लिंक होना चाहिए और पैन कार्ड आधार कार्ड के साथ लिंक होना चाहिए और आपके पास एक वोटर आईडी कार्ड भी यहाँ पर होना चाहिए, ये मैंडेटरी है। इसके अलावा सीसीटीवी की आपके पास व्यवस्था होनी चाहिए, आपकी दुकान बहुत ही अच्छी जगह पर होना चाहिए, क्योंकि जब वो सर्वे करने आएंगे और चीज़ें देखने आएंगे तब उन्हें बिल्कुल नहीं लगना चाहिए कि उनकी बैंक यहाँ पर अगर खुलती है, उनकी csp ब्रांच यहाँ पर अगर खुलती है तो वहाँ उसको कोई प्रॉब्लम हो सकती है। अगर ऐसी कोई प्रॉब्लम उन्हें दिखाई देती है तो मेरी मानिए वो आपको csp कभी भी नहीं देने वाले हैं। अब बात आती है बात करने की। इसके बाद मैं बात करने वाला हूँ कि प्राइवेट ऑप्शंस क्या हैं और प्राइवेट में आपको दिक्कतें क्या आती हैं और आपको फ़ायदे क्या होते हैं। तो वीडियो में मेरे साथ बने रहिए, देखते रहिए। देखिए, जब सर्वे करने आते हैं तो बेसिकली वो ये देखते हैं कि आपके आसपास के जो लोग हैं उन्हें समस्याएं क्या हैं। हालांकि वो आपसे इस बारे में नहीं पूछते हैं कि आसपास के लोगों को समस्याएं क्या हैं, क्योंकि आप तो पूरा का पूरा चिट्ठा बना के दे दोगे। वो वहाँ पे खुद से सर्वे कराते हैं और देखते हैं कि हाँ, हमारे बैंक में लोगों को आने तक दिक्कत हो रही है, अगर ये लोकेशन पर csp खुल जाती है तो हमारा बिजनेस बढ़ जाएगा। साथ साथ वो ये देखते हैं कि कॉम्पिटिटर बैंक कितना कर रहा है। अगर मान लीजिए यूनियन बैंक की आप खोलने जा रहे हैं और साथ में एसबीआई भी है, तो देखिए बैंक बैंक आपस में कॉम्पिटिटर होते हैं, ये बात ध्यान रखिएगा। उनमें ये भावना होती है कि हम अपना बिजनेस पूरा करें और हम किस तरह से अपने अपने कार्य का विस्तार करें, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात होती है। एक केस तो ये हो गया। दूसरा केस ये होता है कि अगर उस बैंक में, यूनियन बैंक की आप से हम बात कर रहे हैं आज, तो यूनियन बैंक में मान लीजिए बहुत ज़्यादा भीड़ आती है और वो हैंडल नहीं कर पा रहे हैं, उस केस में वो अपनी csp बांटते हैं। डिपेंड करता है वहाँ के जो मैनेजर साहब हैं, वहाँ के जो जोनल मैनेजर है, जो आपका डिस्ट्रिक्ट ऑफिस है, उनसे उनको क्या इंस्ट्रक्शंस हैं। ध्यान रखिएगा, आप कभी भी अपनी मनमानी नहीं कर सकते हैं कि हमें csp दे दो, हमें csp दे दो। जब तक ऊपर से आदेश नहीं होगा तब तक आप उनसे csp नहीं ले सकते। दूसरी चीज़, आप उनके दायरे में रहकर काम करेंगे, जो कमीशंस वो प्रोवाइड कराएंगे उसके दायरे में रहकर काम करेंगे। अगर बैंक को पता चलता है कि बैंक का नाम इस्तेमाल करके आप कुछ अनुचित कार्य कर रहे हैं या जो कमीशन तय किया गया था आप उससे ज़्यादा ले रहे हैं, उस केस में भी आपकी csp को बंद किया जा सकता है। तो कहने का मतलब ये है कि आप लिमिटेड तरीके से करते हैं। अब बात करता हूँ प्राइवेट कंपनीज़ की। देखिए, संजीवनी एक कंपनी है जो आपको csp प्रोवाइड कराती है यूनियन बैंक की। अब आपका बहुत ज़्यादा समय वहाँ पर बच जाता है। एक csp जो आप लेते हैं बैंक से, उसके लिए आपको बहुत चक्कर काटने पड़ते हैं। वहीं जब आप एक प्राइवेट कंपनी से लेते हैं तो चक्कर थोड़े से कम काटने पड़ते हैं, लेकिन आपका जो कमीशन होता है उसमें कहीं प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। अब यहाँ दो तरीके की चीज़ें होती हैं प्राइवेट कंपनीज़ के साथ। कुछ प्राइवेट कंपनी आपको मंथली हिसाब के हिसाब से कमीशन देती हैं, आपका जो बनता है उस हिसाब से देती हैं। कुछ लोग आपको आ, मतलब एक तरीके से आपकी सैलरी बना देते हैं कि हम आपको बीस हज़ार रुपये कमीशन देंगे, इतना ही देंगे, इससे ज़्यादा नहीं दे सकते। तो ये डिपेंड करता है कि आप उस पर काम करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते हैं। अगर आप बहुत नीडी हैं तो आप किसी भी कंडीशन में तैयार हो जाएंगे, लेकिन अगर आप सही तरीके से देखें तो बेस्ट तरीका वही है कि आप डायरेक्ट csp ले लें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। इसके साथ साथ बेसिकली जो फ़ायदा होता है प्राइवेट कंपनीज़ के साथ वो ये होता है कि हेडेक नहीं होती है आपके पास इतनी। आपकी जो भी हेडेक होगी, जो भी प्रॉब्लम्स होंगी वो उनके एंड में होंगी, वो अपने आप बैंक से डील करेंगे और जो भी कमीशन उन्हें मिलेगा उसमें से अपना जो उनका मार्जिन है वो काट कर वो आपको दे देंगे। तो ये तो मानिए कि आपका जो मार्जिन है वहाँ पर कम हो जाता है। अब बात आती है कि बेस्ट कौन सा है, तो बेस्ट तो यही है कि आप डायरेक्ट ले लें। अब डायरेक्ट के लिए आपको जाना पड़ेगा बैंक, जो नियरेस्ट बैंक है। देखिए यहाँ पर ये डिपेंड करता है कि आपकी ब्रांच बड़ी है या छोटी है, मायने नहीं रखता। सबसे पहला इनिशियल स्टेप यही होता है यूनियन बैंक के केस में कि आपके पास जो ब्रांच है उसमें जाइए, आप उसमें जाइए, उनसे बात करिए कि मैंने ये ये पेपर क्लियर कर रखे हैं और मेरे पास सारे डॉक्यूमेंट्स हैं। आप एक फ़ाइल बना कर ले जाइए, उनको दिखा दीजिए मैनेजर साहब को कि साहब ये मेरे डॉक्यूमेंट्स हैं और मैं csp लेना चाहता हूँ, मैं एलिजिबल हूँ, आप बताइए क्या प्रोसेस होगी। वो फिर आपको प्रोसेस बताते हैं, वो कहते हैं कि ये फॉर्म भर दो, वो फॉर्म उन लोगों के पास होता है। उसके बाद अगर उनके जुरिडिक्शन में नहीं होता या उनके वो डिसीजन पावर नहीं होती है तो वो उस केस में आपको डिस्ट्रिक्ट ऑफिस में भेजते हैं। हर ज़िले में एक डिस्ट्रिक्ट ऑफिस होता है बैंक का, वहाँ पर जाइए, उनसे बात करिए, दो तीन चक्कर लगाइए, उन्हें मनाइए मैं तो कहूँगा, और आपका काम यहाँ पर हो जाता है। अब इसमें एक बहुत सा बड़ा सवाल उठता है कि एपीएस की सुविधा मिलती है या नहीं मिलती है। देखिए करेक्शन की तो मिल जाती है, लेकिन आधार से पैसा निकालना ये सारी चीज़ें, ये डिपेंड करता है कि बैंक मैनेजर आपको आपके बिजनेस से कितना खुश है, आपके काम से कितना खुश है। जब देखिए मेरे पास बहुत सारे कमेंट आते हैं कि आपने गलत बताया है कि वो बैंक ने हमें एपीएस की सुविधा नहीं दी, हमें जो आधार की सुविधा नहीं दी, हम इतने महीने से चला रहे हैं। डिपेंड करता है कि आप उन्हें कितना बिजनेस देना है। अल्टीमेटली जब आप बिजनेस ही नहीं देंगे तो आपको सुविधाएं भी नहीं मिलेंगी, ये बात ध्यान रखिएगा। तो आई थिंक आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी कि अगर आप आधार सेवा केंद्र चलाते हैं और फिर बीसी ब्रांच लेना चाहते हैं तो यूनियन बैंक एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। सेकेंड, डायरेक्ट भी आप ले सकते हैं। डायरेक्ट के लिए आपको क्या क्या पापड़ बेलने पड़ते हैं और क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होता है वो मैंने आपको बता दिया। तीसरा होता है कि आप संजीवनी जैसी कंपनी उससे आप जो है वो csp ले सकते हैं। आप ये csp सिटी में भी ले सकते हैं और ग्रामीण में भी ले सकते हैं। जो नॉर्म्स शहर के लिए हैं वही नॉर्म्स लगभग लगभग आपके गाँव के लिए हैं, लेकिन लोकेशन बहुत मैटर करती है। आपकी लोकेशन अगर बहुत अच्छी जगह पर है और आपके पास अच्छा खासा जगह है तो आपको csp मिलने में आसानी होती है। अगर लोकेशन आपकी गली कूचों में है जहाँ पार्किंग की सुविधा नहीं है और सिक्योरिटी की सुविधा नहीं है, उस केस में आपको थोड़ी दिक्कत होती है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को दबा दीजिएगा और यूँ ही मेरे साथ बने रहिएगा।